Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे sabyasachi blouse और इसे हम 34 साइज़ में बनाने वाले हैं। तो आपकी काफ़ी सारी कमेंट्स आ रही थी कि मैम sabyasachi blouse padded में बताइए, तो आज हम उसी की कटिंग और स्टिचिंग करेंगे, साथ ही हम इसमें पैड लगाना भी सीखेंगे और Underground finishing कैसे करते हैं वो भी हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने ये फैब्रिक लिया है, तो इसकी जो कटिंग है वो पहले हम पेपर पर करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक पहले स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है और इसको हम 34 साइज़ का डीप नेक में बनाएंगे। अभी यहाँ पर हमें शोल्डर ले लेना है, तो शोल्डर हम लेंगे 5.5 इंच और आर्महोल भी हमको 5.5 इंच ही लेना है। लाइन को ड्रॉ करना है। यहाँ पर हमारी चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा, तो चेस्ट है हमारी 34, उसका फोर्थ पार्ट होगा 8.5 इंच। 2 इंच लेंगे हम मार्जिन के लिए और वेस्ट जो, सॉरी, जो हमारी लेंथ है वो है फोर्टीन, 13.5 इंच रखनी है, तो 1 इंच इसमें प्लस करेंगे तो 14.5 इंच लेना है। लाइन को ड्रॉ किया। अभी यहाँ पर हमें वेस्ट जो है वो नहीं लेनी है, हमें यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ही ड्रॉ कर देनी है। ये देखिए इस तरह से जो दोनों लाइन मार्किंग की थी उनको लाइन को ड्रॉ कर देना है। लाइन को हमने ड्रॉ कर दिया और 1 इंच से आर्महोल के साइड पे गोलाई देनी है। थोड़ी ज़्यादा गोलाई हम देंगे यहाँ पर। तो देखिए इस तरीके से हमने गोलाई दी है। अब हमें नेक की विड्थ लेनी है, तो नेक की विड्थ हम 2.5 इंच रखेंगे और नेक की जो लेंथ है वो 9.25 इंच, 9.5 इंच भी रख सकते हैं। तो यहाँ पर हमने मार्किंग कर ली है। यहाँ पर एक बॉक्स बनाकर स्वीट हार्ट नेक का शेप देना है। तो ज़्यादातर हम sabyasachi blouse बनाते हैं तो यहाँ पर हम स्वीट हार्ट नेक ही देते हैं क्योंकि यही ज़्यादा ट्रेंड होता है और इसमें लुक भी थोड़ा सा डिफरेंट होता है, ठीक है। तो इसलिए हम यहाँ पर स्वीट हार्ट नेक की मार्किंग करेंगे और इस टाइप से होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर नेक की लेंथ कम रखी है, लेकिन सेंटर पर हम इसको फैब्रिक लगाकर थोड़ा सा छोटा करेंगे, लेकिन इसका जो शेप होगा वो इसी तरीके से हम प्रॉपर देंगे, इसलिए हमने यहाँ पर नेक की लेंथ को ज़्यादा लिया है। यहाँ पर शेप दिया। अब यहाँ पर हमें टक्स पॉइंट लेना है, तो टक्स पॉइंट लेंगे हम 10 इंच पर। यहाँ से हम मार्क करेंगे 3.75 इंच पर। अब जो हमने यहाँ पर डॉट लिया है उसके नीचे हम मार्किंग करेंगे 3.5 इंच पर। यहाँ से हम एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। अब विड्थ जो है इसकी यहाँ पे साइड से हमको 1 इंच लेना है। यहाँ पे हमें डॉट डॉट वाली लाइन ड्रॉ करनी है।
लाइन को ड्रॉ किया। अब देखिए हमें यहाँ पर शेप देना है, तो यहाँ से हम 3.5 इंच का शेप देंगे। यहाँ पे इस तरह से लाइन को ड्रॉ करना है। अब हमें यहाँ पर फ्रेंच कर्व यूज़ करना है। अगर आप बिगनर्स हैं तो फ्रेंच कर्व यहाँ पर यूज़ करिएगा, वरना आप हाथ से भी दे सकते हैं, क्योंकि फ्रेंच कर्व से आप शेप देंगे तो प्रॉपर शेप आएगा इसका। ये देखिए इस तरह से जो हमारा आर्म होल है, आर्म होल का जो कॉर्नर है उसके साइड से हाफ इंच या वन इंच आप लेकर इस तरीके से शेप दे सकते हैं और यहाँ से हमको इस टाइप से शेप देना है। तो देखिए हमारा जो शेप है वो पूरा नीट आता है। ये देखिए यहाँ पर थोड़ा सा हमको इस तरह से देना है, यहाँ से इसको इस तरह से मिलाएंगे। अब यहाँ पर हमें बेल्ट की मार्किंग करनी है। तो यहाँ पर देखिए साइड का जो बेल्ट आया है ये आया है थ्री इंच, तो साइड में हम टू इंच रखेंगे और जो डॉट डॉट वाली लाइन ड्रॉ की थी वहाँ से हमको इस तरह से मिलाना है। यहाँ पर इस तरीके से शेप देना है। तो ये हम थोड़ा सा आगे तक ले जाएंगे और यहाँ पर ऐसे शेप देना है। तो हमने यहाँ पर शेप दिया। अब इसका जो बेल्ट होगा वो अलग से निकालना है और साइड से हमें यहाँ पर वन इंच या हाफ इंच आप एक्स्ट्रा ले लीजिएगा, क्योंकि जब हम इसको स्टिच करेंगे तो ये थोड़ा सा छोटा हो जाएगा, तो इसलिए हमने इसको साइड में थोड़ा सा बढ़ा लिया है और बढ़ाना ज़रूरी है इसको, वरना आपका जो फ्रंट वाला पार्ट होगा वो बैक से छोटा हो जाएगा। इसको हमें कट कर लेना है। तो जैसे जैसे हमने मार्किंग की है वैसे ही हम इसको कट करेंगे। ये देखिए यहाँ पर हम इसको इस तरह से शेप देंगे। ये देखिए तो हमने इसका शेप दे दिया। यहाँ पर राउंड आना चाहिए, कॉर्नर नहीं बनना चाहिए। अब हम जब इन दोनों को स्टिच करेंगे तो ये दोनों पार्ट हमारे बराबर आएंगे। अब यहाँ पर हम बेल्ट को बेल्ट को निकालेंगे। तो बेल्ट को निकालने के लिए यहाँ पर हमने वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और 2.5 इंच मार्जिन का लेना है। तो वेस्ट है हमारी 28, तो उसका फोर्थ पार्ट सेवन इंच और 2.5 इंच मार्जिन का ऐड किया है। यहाँ पर हमें एक साइड से थ्री इंच लेना है, एक साइड से हम 2.5 इंच लेंगे। इसमें हम साथ में मार्जिन अलग से ऐड करेंगे इसका। तो हमारी ये सारी कटिंग्स हो गई हैं फ्रंट वाले पार्ट की। तो अभी हम इस पर लाइनिंग पर कट करेंगे। तो बंद वाला जो भाग है वो हमें हमारे साइड पर रखना है। यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और सबसे पहले हम बेल्ट की मार्किंग करेंगे।
तो पहले हम इसके एज it is marking करेंगे, फिर हमें ऊपर के साइड से हाफ इंच बेल्ट को एक्स्ट्रा ले लेना है स्टिचिंग के लिए। यहाँ पर हम इस वाले पार्ट को रखेंगे, सभी साइड से एज it is marking करेंगे। यहाँ पर हमें जो टक्स पॉइंट था उसकी हमें यहाँ पे मार्किंग कर लेनी है। यहाँ से हाफ इंच हमको एक्स्ट्रा लेना है स्टिचिंग के लिए, क्योंकि स्टिचिंग में भी हमारा फैब्रिक जाएगा और अगर हम इसमें मार्जिन नहीं लेंगे तो हमारा जो पार्ट होगा वो थोड़ा छोटा आ जाएगा। तो इसलिए हमें यहाँ पर दोनों साइड पे मार्जिन लेना है। तो पहले तो हमें सभी साइड पर एज it is marking करनी है। यहाँ से भी हाफ इंच का मार्जिन ऐड कर लेना है। इसको हम कट करेंगे। इसमें हम एक पैड लगाएंगे, तो पैड के लिए भी हमें एक बॉडी अलग से कट करनी होगी। तो लाइनिंग फैब्रिक की हम एक बॉडी और कट करेंगे पूरी ही, बेल्ट को छोड़कर ये दोनों पार्ट की। ये देखिए बेल्ट भी कट हो गया। अभी हम मेन फैब्रिक पर कट करेंगे। तो देखिए मेन फैब्रिक जो है उसमें फ्लावर ऊपर के साइड दिए हुए हैं, नीचे के साइड भी। तो हम जो आ, हमारे पार्ट्स है वो हम किसी भी साइड पर कट कर सकते हैं, क्योंकि हमारी जो डिज़ाइन है वो दोनों साइड पर दी हुई है। तो बेल्ट कट कर लिया, ये वाला पार्ट यहाँ से कट करेंगे। साइड वाला पार्ट हमें यहाँ से कट कर लेना है। तो सभी पार्ट्स हमने कट कर लिए हैं। अभी हम इनको स्टिच करेंगे। तो जो हमारा कॉर्नर, जो हमारा टक्स पॉइंट था वहाँ पर एक कट लगा लेना है और एक बॉडी हमने साथ में और कट कर ली है। इन पार्ट्स को भी स्टिच कर लिया है। अब पहले हम यहाँ पर इन पार्ट्स को स्टिच कर लेंगे। तो नेक के साइड से ही हमें स्टिच करना स्टार्ट करना है और जितना हमने मार्जिन यहाँ पर रखा था स्टिच के लिए उतना ही मार्जिन हम यहाँ पर रखेंगे। ये देखिए इस तरह से कितना अच्छा पफ क्रिएट हुआ है यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर हमने आयरन किया है इसको इस तरह से आ, करके, और दूसरा पार्ट भी जो है वो हमने कट कर लिया था। अब यहाँ पर हम पैड लगाएंगे तो सेंटर पर इस तरह से मार्क करेंगे।
मार्क करने के बाद जो हमने कट लगाया था टक्स पॉइंट का, वहीं पर हमें पैड को स्टिच कर देना है। तो ये देखिए इस तरह से हमारे यहाँ पर पैड अटैच हो जाएंगे। दूसरा पैड भी इसी तरीके से अटैच कर लिया है। अब देखिए यहाँ पर ये वाले पार्ट को मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखा, उसके ऊपर हमने ये लाइनिंग फैब्रिक रखा पैड वाला, और अभी हम नेक को स्टिच करेंगे। ये देखिए नेक को स्टिच किया, कट लगाना है, इसको पलट लेना है। पलटने के बाद साइड से स्टिच करेंगे और इसको थोड़ा सा सेट करेंगे तो ये इजीली सेट हो जाएगा। ये देखिए नेक को स्टिच किया, बाकी साइड से भी हम इसको स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करेंगे। ये देखिए इसको स्टिच किया, दूसरा पार्ट भी स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर ही हमने फैब्रिक लिया, इसकी विड्थ हमने फोर इंच रखी है, लेंथ हमने इसकी फाइव इंच रखी है। इस तरह से थ्री साइड से हम इसको स्टिच करेंगे और कॉर्नर पर कट लगाएंगे और इसको पलट लेना है। तो देखिए कॉर्नर पर कट लगा के इसको पलट लिया है। इसके जो कॉर्नर है वो अच्छे से निकाल लेना है। साइड से स्टिच करेंगे। स्टिच करने के बाद यहाँ पर इसमें लेस लगा देनी है। तो मैंने यहाँ पर मल्टी कलर की लेस यूज़ की है क्योंकि जो हमारा Blouse है उस फैब्रिक में बहुत सारे कलर दिए हुए हैं। अब इनको यहाँ पर इस तरह से स्टिच करना है। तो पहले एक साइड का पार्ट स्टिच करेंगे, फिर हमें दूसरे साइड का पार्ट स्टिच करना है।
एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। तो एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कट कर लिया है। अब यहाँ पर हमें लेस लगानी है तो नेक पर लेस लगाएंगे। ये देखिए, तो लेस लगा ली है। दूसरी साइड भी सेम वैसे ही लेस लगानी है। अब ये बेल्ट है, बेल्ट को कंप्लीट करना है तो मेन फैब्रिक को राइट साइड पर रखेंगे, उसके ऊपर लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और नीचे के साइड से इसको स्टिच करेंगे। एक स्टिच लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से करना है, अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। तो हमने यहाँ पर स्टिच कर लिया है। अभी हमें यहाँ पर बेल्ट को स्टिच करना है। तो देखिए, इसको हम इस तरह से रखेंगे, सेंटर पर जो हमारा सेंटर है उस पर रखना है इस तरह से। तो हम इस तरह से बेल्ट लगाएंगे ना तो हमारी जो पूरा Blouse है वो अंडरग्राउंड बनेगा। ये देखिए, यहाँ पर इस तरह से कट लगाना है, इसको राइट साइड पर करना है और यहाँ से फोल्ड करते हुए स्टिच करना है। तो फोल्ड करते टाइम इसमें फिनिशिंग आनी चाहिए, वरना बेल्ट में हमारी फिनिशिंग नहीं दिखेगी। ये देखिए, इस तरह से एक्स्ट्रा बेल्ट कट करेंगे और हमें यहाँ पर बेल्ट पर भी लेस लगा देनी है।
साइड से एक स्टिच और करेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो फ्रंट पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया। आप देख सकते हैं कि इसकी जो फिटिंग है वो एकदम perfect आई है और कहीं से कोई भी क्रीज नहीं दिख रही है। बैक साइड से भी देखिए कितना फिनिशिंग से ये दिख रहा है। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.